दलितों के लिए जो Legal केस हाँ फाइट कर रहे हैं उनके साथ भी हमारा कांटेक्ट है। तो मैं मई से इस केस में फॉलो कर रही हूँ। अभी जब चंद्रशेखर का अचानक से न्यूज़ आया कि उनके ऊपर से इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सारे जो भी क्रिमिनल केसेस थे वो हटा लिया है, उसके बाद जब Rasuka वाला चीज़ आया तो ऑब्वियसली हम लोगों को काफ़ी शॉकिंग लगा, और शायद उतना शॉकिंग भी नहीं है क्योंकि हमें पता है कि इस गवर्नमेंट कैसा है। तो उसके बाद हमें जब पता चला कि मोबिलाइजेशन दिल्ली में हो रहा है तो ऑब्वियसली हम इसके पार्ट होना चाहते हैं। एक चीज़ जो मैं मतलब यहाँ पे मेरा जो मेन मुद्दा था यहाँ पे आने का वो ये था कि चंद्रशेखर को छोड़ के भी क्या बाकी जो दलित वहाँ के रॉन्गली अक्यूज़ थे केसेस में, जैसे वहाँ का जो दलित प्रधान है जिसका नाम है शिव कुमार, और 2-3 दलित यूथ है शब्बीरपुर के जिसके ऊपर केसेस लगा था, हमें जानकारी है कि उनके ऊपर भी Rasuka लगाया गया है। तो हमें इसीलिए आके Bhim Army का जो यहाँ का दिल्ली का यूनिट है उनसे जानना था कि उनको इसके ऊपर कितना जानकारी है और वो लोग इसके लिए क्या कर रहे हैं।
मैम, ये जो Rasuka लगाया गया है इससे दलितों में आक्रोश है, आप लोग आक्रोशित हैं?
हाँ, ऑफ कोर्स आक्रोशित है। मतलब ये तो एक बहुत ही कॉलोनियल टाइम का एक लॉ है जिसको किसी के ऊपर भी लागू किया जा रहा है इस गवर्नमेंट के अंदर, जो भी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ कुछ भी बोलते हैं। ये लॉ था, ये लॉ का जो मेन रीज़न था उस टाइम पे कॉलोनियल टाइम्स में, उसका मेन रीज़न था कि ताकि कंट्री के अंदर किसी के सिक्योरिटी की सवाल जब आती थी उस हिसाब से ये लॉ बनाया गया था। पर अभी तो अपने ही लोगों के ऊपर ये लगाया जा रहा है जो भी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। और जबकि मीडिया में भी पूरा रिपोर्ट आया था कि जो घर जलाया गया था वो दलितों का है, जिसके परिवार का लूट पाट जो भी किया गया था वो दलितों का है। उसके बाद अगर दलितों के ऊपर Rasuka लगाया जाता है तो ये तो बिल्कुल जस्टिफाइड नहीं है, क्योंकि जो जितने भी वहाँ के ठाकुर समुदाय के लोग हैं उनके किसी के जितने भी केसेस वगैरह, हमें जितना जानकारी कि जितने की ऊपर क्रिमिनल केसेस था वो छूट गए हैं, और जिनके ऊपर Rasuka लगाया भी गया था वो एक महीने में छूट गए थे।
अगला कदम क्या रहेगा अगर इस तरीके का ये षड्यंत्र चलता रहा, अगर चंद्रशेखर से ये Rasuka नहीं हटाई जाती है तो आप युवा हैं, तो युवा को एक चंद्रशेखर रावण भी युवा हैं, तो आपका अगला कदम क्या रहेगा?
देखिए, हम बिल्कुल चाहते हैं कि जो अभी ग्रास रूट पे जो मूवमेंट उभर के आ रही है, जैसे Bhim Army का, उसको मोबिलाइज़ करना। हमारे तौर पे तो हम ये जो सोशल मूवमेंट्स अभी राइज़ कर रहा है बहुत सारे स्टेट्स में, यूपी का अभी हम Bhim Army का ही एग्जांपल दे सकते हैं, या आप तो देख ही रहे हैं गुजरात में क्या हो रहा है। तो खैर गुजरात की बात अभी हम नहीं लाते, यूपी का ही एग्जाम्पल देते हैं। हमारा अभी कोशिश यही रहेगा कि जितने भी ऐसे लीडर्स उभर के आ रहे हैं उनको वो भटके ना, उनको मोबिलाइज़ करना, उनको आइडियोलॉजी के बारे में और अवेयर करना और उनको सख्त बनाना, स्ट्रेंथन करना, ताकि उनका जो भी मुद्दा है वो जो कम्युनिटी एट लार्ज है उनसे हट ना जाए। क्योंकि ये गवर्नमेंट की कोशिश हमेशा जारी रहेगी कि जितने भी दलित लीडर्स उभर के आ रहे हैं उनको कैसे ख़रीदा जाए, तो ये हम नहीं चाहेंगे। मुद्दा है चंद्रशेखर का और Bhim Army और जो शब्बीरपुर वाला केस है, तो इससे अभी हट के मैं उस सब के बारे में अभी ओपिनियन नहीं देना चाहती, पर इसीलिए मैं बोल रही थी कि हमें दिख रहा है कि दलित जब भी उनको पॉलिटिकल पावर मिल रहा है, वो अपने जो भी मतलब कम्युनिटी है, अपने कम्युनिटी के जो भी इश्यूज़ हैं वो छोड़ के वो संसद में कुछ और ही बात करते हैं। और ये भी बहुत जानना ज़रूरी है कि अभी एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल वैक्यूम हो गया है, मुझे लगता है देश में। बीएसपी से हमें बीएसपी जब पावर में आया था तो काफ़ी उम्मीदें थी, पर अभी शब्बीरपुर का ही आप केस देख लो तो उससे आपको पता चल जाता है साफ कि बीएसपी ने खुद ने हार्डली कुछ किया है। जब बहुत बड़ा मसला बन गया, जब इतने सारे लोग अरेस्ट हो गए, चंद्रशेखर अंदर चला गया, तब जाके बीएसपी, तब जाके मायावती वहाँ शब्बीरपुर के गांव में गए थे, उनके ऊपर अटैक भी हुआ था। उसके पहले भी मायावती ने कुछ नहीं किया। कुछ स्टेटमेंट जब आया था तो उन्होंने बोला कि बीएसपी और Bhim Army से हम अपने आप को एसोसिएट नहीं करते हैं, ये उनका स्टेटमेंट आया था। तो इससे साफ पता चलता है कि दलित लीडरशिप में नेशनल पॉलिटिकल लेवल पे बहुत बड़ा वैक्यूम है। तो इसीलिए जो ग्रास रूट लेवल पे जो लीडर्स आ रहे हैं उनको भटकने ना देने का कोशिश हमारी रहेगी, ताकि बाद में जाके अगर कोई बड़े लेवल पे कोई पार्टी करना पड़े, मतलब सोच अगर रखते हैं तो वो कायम हो पाए।